अरिवासियत के साथ ठूजन किया था बड़ी खुसरत चीज़ा हैं जो उनको बाकी अरिवासिक राम्तिकारियों से उपर रखती है इसलिए इनकी बाता है इक ही जोर कि बीर बुद्धु भगत का भी बहुत बड़ा योगदान है इसमार जिए किस तरीके से उनका जो पुछ चीज़ें परिवासिक भगत के एक परिवार ने दी डेर सो से दो सो लोग सहीद हुए अचार सो बतीस में उनके गाओं को घे लिया है जोने के तोक के साथ और एक अक लोगोंने पहले अपनी सहादै दिती उनके भाई भती, उनके तीन बेटे हो दोाकराना हल्दार गिड़ दा, उनकी बेटिया भुलिया जुनिया तो ऐसे सारे भाईओंने भतीज़े बेटों ने बेटियों ने जो सहादै दीस त्थ हुआ प्राह से तो दो परि दूसरी की जो संथाल हूल हमारा है 1856 का सिदो कानो चान जार अरब तुलो जानो 30,000 लोग जिसमें हर जाती समुदाय के लोग उस इलाके के कामिन को के और दो बारों ने हरा दिया अंगरे जीप खौज को फिर पहती के लड़ाई में हराया फिर बीर भूम के लड़ाई में हर कि लड़ाई के लिए 1857 की लड़ाई के लिए 1856 55 55 हूल होना जरूरी था फिर वो भागिरत मांजी है बन बहुत सब्सक्राइब बहुत चले है बागिरत मांजी में 1857 में वो सफाहड़ो होड़ो मने स्वच्छ मनुसराम अगर पवित्र नहीं होंगे हम अपने को को सुरू किया और उनके संग्ठन से अंग्रेज घबरा आ गए गरफ्तारी हुए अच्छा सकतर मतना अजड़ पीस्फुल मुमेंट से हमारे हां जता टारावगत ने गांडी के पहले 1914 में हमारे हां संतीपुन और रहिंसात्म कांदोलन चलाया तो यह कुछ चीजें यहा से जनजातिये गौरफ दिवस के रूप में घोशित करके के सरकार ने उस जो भूले हुए पहले पर उसे उन्होंने एक मंच दिया है और लोग उसके बारे में जानने लगे हैं जी जी दिवाकर हम उस शेत्र के खासवर पर अगर चारखंट की बात करें तो यहां पर अब कितना बदलाव देखने को मिलता है हमें जिस तरह से यह जो समुदाय है वो किस तरह से अब आगे बढ़ रहा है और देश में अब अपने योगदान में अहम भूमी का निभा रहा ह है चुकि केंद्री सरकार के जिन योजनाओ की बात हम करते हैं तो खासा लाब इन्हें अब मिल रहा है और उत्साह की अगर हम बात करें तो इनमें देखने को मिलता है समाज की मुख्यधारा से अभी लोग जूटे नजर आए है और लगातार यह कोशिस होती है कि किस तरीक कि अगर जो तो लगातार इसके प्रियाद किये जा रहा है और उसके बाद उन्हें एक बहतर प्रफॉर्ण बिल सके ताकि वह पैसे के अभाव में प्रहाई में रहा है तो तमाम तरह के प्रियाद किये जा रहे हैं और आज जो यह विशन लाँच हो रहा है इनके लिए 24,000 लाँच करने जा रहे है इस तरह के जो आयाम है उसे एक बल मिलेगा और लगातार यह कोशिश हो रही है कि मुख्यधारा में जन्जात्य समाच के लोगों को लाया जाए और इसके लिए यह प्रियास भी हो रहा है कि किस तरीके से जो विकास की किरन है इनके घरों तक पहु जाये जाए और जो घारखंड की लगबग दो पिहाई जिले हैं वो जन्जात्य समाच की अवादी तो ऐसे लोगों के लिए कई इस लिए लांच किये गये हैं ताकि इनको विकास की पिरन इनकी तक पहुंचे इन्हें विकास की मुख्यधारा में लाया जा सके और इनका ज के लिए जो ये मिशन की शुरुआत हो रही है इसे बल मिलेगा और प्रधानमंत्री का जो संकल्प है किस तरीके पे जो विकास की मुख्यधारा में अब तक आजादी के बाद पीछे छूट गये हैं उन्हें मुख्यधारा में लाया जाए तो वो जो आयाम है वो भी इसे मनोबल भी बढ़ेगा कि मैं कोई उनके बारे में सूचने वाला है कोई उन्हें आगे बढ़ाने के लिए तैयार है तो लगातार उनका मनोबल भी बढ़ेगा और वो मुख्यधारा